अब फ्राइंग पैंसे हमने कीचन का कितना खुबसूरत सा डेकोर बना लिया है और यह मेरा दोनों बन कर तयार हो गया है अब मैं आप तीनों कर देखे ले लिजे और यह सो रुपे में आपना देखे आज मैं आपको अपने पुराने फ्राइंग पैन का डियाई वै कर के बताऊंगी तो जैसा कि मेरा काम है बेस्ट आप आफ वेस्ट करना तो यह देखे बुराना मेरा फ्राइंग पैन पड़ा हुआ था और मुझे कीचन के लिए एक घड़ी वी चाहिए थी अभी तक मेरे प अगर आप सिंगल घड़ी भी बना सकते हो यह बिल्कुल आप पे डिपेंडन है और यहां पर मैंने आसानी के लिए जैसे एड राइक लिए से बनाने में थोड़ी मुश्किल होती है तो मैंने क्या किया है बच्चों के पुराने खिलोने ले ले लिए और बास्केट भी ल में क्या क्या समान अवैलेबल है मैं बस सिर्फ आपको आइडिया दे रही हूं और आप अपने हिसाब से अपने घर में समान अवैलेबल हो और आपकी सहूलत के हिसाब से बना सकते हो तो यहां पर मैं पहले पेंट कर लूँगे और पेंट करने से आप किसी भी पुराने से पुरानी चीज को बिल्कुल नया बना ज़ते हो तो पेंट आफ हमेशा घर पर रखेंग जैसरे अगर आप DIY नहीं भी करते वोग तो किसी भी पुरानी चीज को आप अगर नया लुक देना चाहते हो तो पेंट करने से बिल्कुल चाहें, आप जिसमाला कुछ जाता कुछ यह दिया। जाए आप अपके घर में भी पेंट को लाघए कष्याटा उसलया हैं, जरुकर के चाहें हों कि लोग और अपर जोग इसाइब के प्रीजाटा में अपर आप आप जेत हो जाता हैं। कितने दिनों से वाल्के पेंटे से ही डिया वाई war pul जो पिंग कलर यूँज घयलो उटे सवाई sara यह इए क अधर में आपास है आप फिर की दखने ही यह अथीifier इसी तरह से आप भी अपने हिसाब से आपके घर में जो भी समान अवैलेबल हो उससे अपने ट्राइ कर सकते हो और यहां पर देखे यह भी मेरा वाल का पेंट है इसको मैंने देखे यलो वाले ब्रहस से किया है जिसकी वजह से यह थोड़ा ग्रीन शेड हो गया है तो इस तर अपने घर को डेकोर भी कर सकते हो और पुराने समान को रियूज करकर और यह होम डेकोर बना सकते हो और जो आप जब आप खुछ से बनाते हो तो उसकी खुछी आपको मार्केट के खरीदने से कहीं ज्यादा होती है अगर आपने तक नहीं बनाया है तो एक बर प्लीज इसी तरह में हम दो एक बिल एक दो तरह को आपको इसी तरह के आईडियास आगे भी मिलते रहें अब मैंने क्या किया है यह यलो कलर और वह ड्राय हो चुका है यह धकन को भी मैंने यलो कलर पेंट कर लिया था और इसी के उपर में घड़ी लगाऊंगी क्यूंकि मुझे सीधा फ्राइंग पैन रखकर घड़ी बनाना था जैसे आप उल्टा भी बना सकते हो पर क्यूंकि मेरा दोनों मैच करना है तो मैंने सीधा रखा है और जब भी आप घड़ी की मशीन लाओ तो तीनों कांटे मशीन और उसका स्क्रू यह सब चीजे द्हान से ले लिजे और यह 100 रुपे में आपको मार्केट में आराम से मिल जाता है तो इस तरह से घड़ी को लगाना बिल्कुल आसान काम है बस होल इस तरह से श्क्रू की तरह यह होता है इसको फीट कर देना है और तीनों कांटे लगा देना है बिल्कुल पांच मिनिट में आपके घड़ी बन जाएगी अगर आप इस तरह से किसी कार्ट बोर्ड पर या पेन पर किसी पर भी बनाना चाहो तो पहले घंटे का लगा तो बिल्कुल आसान काम है घड़ी की मर्शीन को लगाना और यह मैंने देखे इस तरह से सेट कर लिया है और अब मैं यह वाले बास्केट को पहले मैं स्टीक कर लोंगी तो यहां पर स्टीक करने के लिए मैं जो हमेसा यू यूज करती हूं यह वाइड ग्लू उसी को यू अगर हमेसा यूज करते हो तो पैकेट लाकर वाइड ग्लू का और यूज कर सकते हो और यहां पर मैंने क्या किया है यह 15 रुपे वाला जो मार्कर होता है पर्मनेंट उससे मैंने नमबर लिख लिए यह मार्कर आपको किसी भी स्टेस नादी पर 15 रुपे में मिल जाता है नमबर लिखने के बाद मैंने एक प्लेट लिए और इसको मैं रावंड सर्कल कर लूंगी तो इस तरह से देखे नमबर मैं अक्शली पहले ने सूचा था जैसे स्टीकर आते हैं वह मंगाऊंगी लेकिन मेरा बाजार जाना हो यह रहा तो मैं इस तरह से देखे उसका ही मार मास्किन टेप रिजय्न टेप बनाके चूपन ऑनला बना मोचे पहतलए बनाई तरा कहोग से शाव हो लिंदे नागता निया बनाया शान कर देख जय कहे को दियुदती यह एक्षिल में बिल्कुल लाइट ग्रीन कलर था और मुझे ब्लू चाहिए था तो मैंने क्या किया था मेरा दीवार वाला पेंट था उसको मैं इसमें मिला दिया था जिससे यह थोड़ा देखे ब्लू जैसा शेड बन गया है तो इस तरह से चोटे मुटे आइडिया लगा तो इस तरह से देखिए मैं पूरे में कर लूँगी और कर लिए अपनी हिसाब से और भी कोई रख सकते हों अगर आपके घर में कोई धुसरा बचा हो या तो आपके वाल के हिसाब से पर निच्र के हिसाबसे तो उस हिसाब से आप अपने मन पसंद्झ कलर सकते हों तो यह मेरा पूरा मैं कम्पलीट कर लोंगी और देखे कितना खुबसूरत अब लग रहा है और शाइनिंग इफेक्ट होने से और भी ज्यादा अच्छा लग रहा है और अब मैं घड़ी का यह कर लेती हूं माशीन सेट कर लेती हूं यह मैंने क्या किया है और स्पार्कल वाला ट्यूब जो होता है बच्चों का डियाइवाई का उससे मैंने नंबर्स पे इस तरह से स्पार्कल लगा लिया था और फूर्ट पर भी कर लिया था दोनों पर ताकि थोड़ा शाइनिंग अच्छा लगने लगे तो यह बिल्कुल इसका मैंने लेंब भी बनाया फिर आपके साथ एक प्लांटर भी शेयर किया था और यह जो बचा हुआ भी तक मेरे पास था तो मैंने इसका भी बनाने के लिए यह ले लिया है यह कपड़ा मैंने एक सुसांट रुपे मीटर क्राफ्ट की दुकान से लाया था इसके पिछ आप चाहो तो बनाओ नहीं तो स्किप भी कर सकते है इसी तरह भी बहुत अच्छा लगेगा तो अभी हमारी घड़ी स्टीक होनी वाकी है और सेल भी लगाना तो अभी मैं पहले यह बना लेती हूं और इस पर मैंने यह लेली है आपके पास जो भी लेस हो एक्चुल मैं मै वाइट लेस चाहिए थी पर यह थी तो मैं इसी को यूज कर ली वाइट मेरे पास नहीं थी कॉटन की तो यह वाली भी अच्छी लग रही है तो इसको मैं स्टीक कर दूंगी और फिर इसका बना लूँगी तो देखे इस तरह से बस फोल्ड कर के बना लेना है और इस तरह हो गया है और जो ही साइट से जो मैंने दागे निकाले थे उन से ही मैं इसको लपेट दूंगी इस पर और स्टीक कर दोंगी तो बिल्कुल देखे आसानी से और चोटे मोटे जुगार लगा कर आप अपने घर में जो भी चीज़े अवैलेबल हो उसे डियाएवाइ कर सकते हो अगर आपके पास वाल के पेंट नहीं हो या फिर ताप एक रेलिक पेंट का एक बॉक्स लाकर और उसको भी बहुत दिनों तक यूज कर सकते हो जैसे छोड़ी डियाएवाइ बना कर तो यह देखिए कितना खुबसूरत सा यह हमारा दोनों बनकर तयार हो गया है और यह निकाला नहीं है जब भी मेरा मूट चेंज होगा तो मैं इनको फ्लावर को निकाल दूगी फिर फ्रूट बास्केट की तरह यूज करूँ इस तरह से आप अपने हिसाब से कुछ भी बना कर यूज कर सकते हो और देखिए अब मुझे यह फ्लावर अच्छ लगा तो मैं इ अब सिर्फ हमारे यह जो बीचे मैंने घड़ी बनाई थी वह स्टीक करनी बाकी है और यह बो लगाने से मेरे खाल से बहुत ही जादा खुबसूरत इसका लुका रहा है तो देखिए एक बार मैंने लाया था बहुत पहले तो इस तरह से मैं चोटे मुझे सामान सब को फेक किया है एक्चुली इसका यह माइनस पॉइंट है कि जैसे आप बैक साइड वाली घड़ी बनाते हो पैन के वैक साइड तो आपको और नर्ट से डारेक फीट हो जाएगा और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अब इसको मैंने यह डबल साइड टेप से स्ठीक किया है और जब करना पड़े गा तो यह माइनस पॉइंट है पर क्योंकि मुझे सीधा भी बनाना था तो मुझे यह करना पड़ा और मुझे कोई आप्शन इसके बालावा नहीं मिला तो मैंने यही सही समझा इस तरह से मैंने इसको डबल साइड टेप से यहां पर बीच में स्टीक कर दिय अब बैटरी मेरी खतम हो जाएगी तो मुझे फिर से उसको निकाल कर और बैटरी लगा कर फिर से स्टीक करना पड़ेगा तो इतना मुश्किल काम भी नहीं है तो आप मैंने देखिए श्टीक कर लिया है और यह मेरा दोनों बन कर तयार हो गया है अब मैं आपको इसको वा यह दोनों पैन को लगा दूंगी इस पर और इसको लगाने से मेरे वाल की खुबसूरती बहुत ही जादा बढ़ गई है तो यहां पर देखिए मैंने हैंडल में क्या किया है जूट की रसी को बांद गया है ताकि जब मैं हैंक कर रही थी तो यह जैसे आगे होने की वज़ किचन का कितना खुबसूरत बना लिया है और इस तरह का मार्केट में आप जैसे फ्राइंग वाली घड़ी मिल जाती है अनलाइन अब चेक करेंगे तो बहुत ही महंगी होती है और घर पर हम बिलकुल देखिए सो और पे की मशीन लाकर और आसानी से बना लिया है तो आप अपने घर में जो भी सामान अवालेबल हो इसमें आइडिया लगा कर इस तरह से वाल डेकॉर बना सकते हो और उमीद है आपको मेरा यह यह पसंद आया होगा पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजें मैं इसी तरह के वेस्ट मट्रेश के आइडिया द